शरीर को अंगिनत फायदे देने वाला सुपर फूर खजूर आपकी कई बिमारियों को जूमंतर कर सकता है यह आपकी पाचेन शफ्ती को बेहतर करने से रेकर आपके दिल के लिए भी फायदे बंद है आईए आज आपको हम बताते हैं खजूर खाने के कुछ फायदे और तरीके वीडियो को आखिर तक जरूर देखें खजूर ना सिर्फ खाने में स्वादिश्ट होता है बलकि सेहत के लिए इसके कई फायदे होते हैं खजूर में भरपूर मातरा में फाइबर होता है जो आपके पाचन तंतर की सफाई करने के काम आता है अगर पाचन ठीक रहेगा तो कब्सकी शिकायत नहीं होगी खजूर में मौझूद फाइबर आपके दिल को मजबूत और सिहत मंद बनाने का काम करता है खजूर आइरन, कैशे, पोटाशे, मैगनीशियम, फोसफोरस, मैंगनीज, तांबा, आदी जिसे पोशक तत्वों से भरा हुआ है चलिए जानते हैं इसके कुछ और गुट मिली ग्राम आइरन, 656 मिली ग्राम पोटाशियम, 62 ग्राम फोसफोरस शोदकरताओं के रुसार ज्यादा खजूर खाने से आपका वज़न बढ़ भी सकता है इसलिए आपको रोजाना एक खजूर ही खाना चाहिए अगर कुछ मीठा खाने का मन है तो कार्णी की बजाए आप दो तिन खजूर खा ले ये आपके शुगर लेवल को मेंटेन कर सकता है खजूर मीठे की तलब मिटाने की हेल्दी तरकीब है ये सफेद शुगर के अच्छे विकल्प होते हैं क्योंकि इनमें सोडियम, कॉलिस्ट्रॉल और फाट नहीं होता लेकिन याद रखें इसमें कैलरी ज्यादा होती है खजूर आपका पाचन दुरस रखेगा खजूर फाइबर का अच्छा स्त्रोत है इसलिए से खाने से पाचन क्रिया को फाइदा पहुचता है ये LDLA, कॉलस्ट्रोल जबा होने से रोकते हैं जिसकी वरे से दिल की बिमारियां जैसे की हाईपेटेंशन, दिल का दौरा इस सब का जोखिम कम रहता है या आपका एनीमिया से बचाव कर सकता है शरीर में आईरन की कमी होने पर एनीमिया की स्थिती बन जाती है आईरन लाल रख्त कोशिकाओं की शरीर के दूसरे अंगों में अक्सिजन पहुचाने में मदद करते हैं जिसकी वो अंगर ठीक से काम कर पाते है खजूर में आईरन उच मात्रा में होता है इसलिए नेमित रूप से खजूर का सेवन करने से आप एनीमिया से बच पाएंगे प्रती 100 ग्राम खजूर में 656 मिली ग्राम पोटाशियम होता है जो उसे पोटाशियम की पावर हाउस बनाता है हजूर में केर्शियम, मेगनीशियम और विटामिन B6 पाए जाते हैं केर्शियम और मेगनीशियम दोनों ही हड्डियों के विकास के लिए जरूरी है वहीं विटामिन B6 प्रोटीन को तोड़ने और तंतरका के कारियों में मददगार है फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही तमाम और हेल्ज टिप्स के लिए आप लोकमत हिंदी को सब्सक्राइब जरूर कीजिए